तो दोस्तों आज 1 अप्रैल 2020 बुधवार का दिन है। जैसा कि आप जानते हैं आज से नए महीने की शुरुआत हो रही है और जब भी भारत के अंदर कोई नया महीना शुरू होता है तो नए महीने के शुरू होने पर भारत सरकार की तरफ से भारत के सभी नागरिकों के लिए कुछ बड़े बदलाव किए जाते हैं, कुछ नए नियम लागू किए जाते हैं। तो हमेशा की तरह आज से भी जो नया महीना शुरू हो रहा है इसमें भी कुछ नए नियम लागू होने वाले हैं। ये कुछ ऐसे नियम है जिससे आम लोगों की जिंदगी पर सीधे असर पड़ेगा। खास करके आपको बता दें कि अगर आपका bank में खाता है, अगर आप ATM card का यूज करते हैं, चेकबुक का यूज करते हैं, आप पैसे का लेन देन करते हैं अपने bank से, तो इस पर एक बड़ा बदलाव होने वाला है आज से। इसके अलावा आपको बता दें घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर भी आज से बड़ा बदलाव होने वाला है। आपको बता दें आज से लगभग 9 तरह के बदलाव भारत में हो सकते हैं, यानी 9 नियम भारत में लागू हो सकते हैं। तो आज हम आपको अपने इस वीडियो में इन्हीं सब नियम के बारे में बताने वाले हैं। अगर आपके पास ये जानकारी नहीं होगी तो आने वाले दिनों में आपको कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इसीलिए वीडियो को थोड़ा सा भी भगाए बिना इन सभी महत्वपूर्ण नियमों को ध्यान से जान लीजिए। बस वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। बाकी दोस्तों वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप चीनी बीमारी के बारे में बिल्कुल ताजा अपडेट जानना चाहते हैं तो हमने उस पर एक बिल्कुल ताजा रिपोर्ट तैयार की है जो कि आज की बिल्कुल ताजा खबर है। तो अगर आप चीनी बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं बिल्कुल ताजा खबरें, तो इसके लिए हमने इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया है। तो आइए बिना देर किए फटाफट से आपको बताते हैं जो बड़े बदलाव होने वाले हैं आज 1 अप्रैल 2020 से। दोस्तों पहला बदलाव घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर है। आपको बता दें अभी हाल ही में एक ताजा रिपोर्ट आई थी जिसमें यह बताया गया है कि अभी पेट्रोल की, डीजल की या कच्चे तेल की मांग पूरी दुनिया भर में और भारत में भी बहुत कम हो गई है। इसी के कारण रसोई गैस सिलेंडर में भयंकर बड़ा बदलाव हो सकता है और ये बदलाव लोगों के फायदे का होगा, क्योंकि इस बार एक ताजा रिपोर्ट के मुताबिक ये अंदाजा लगाया गया है कि आज से घरेलू गैस सिलेंडर बहुत सस्ता हो सकता है। ताजा रिपोर्ट के मुताबिक घरेलू गैस सिलेंडर 20 से 25% तक सस्ता हो सकता है। अगर हम इसे पैसे में कन्वर्ट करें तो आपको जो 14 किलो 200 ग्राम वाला सिलेंडर है उस पर 100 रुपए से लेकर 250 रुपए तक की कटौती की जा सकती है। इसके अलावा आपको एक और कड़ा नियम बता दें जो कि लॉकडाउन की वजह से किया गया है और वो भी नियम है घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर। आपको बता दें जैसे ही लॉकडाउन किया गया तो वैसे ही लोग घबरा गए और लोग अपने पास हर चीज का स्टॉक कुछ ज्यादा कर रहे हैं। हालांकि सरकार कह रही है कि किसी भी सामान की कोई दिक्कत नहीं आएगी, जो भी जरूरत की चीजें हैं, चाहे सब्जी हो, खाना हो, गैस हो, उसके बावजूद भी लोग बहुत ज्यादा गैस सिलेंडर बुक कर रहे थे। तो इसीलिए फिलहाल के लिए एक नया नियम लागू किया गया है कि अभी आपको 15 दिन में एक ही सिलेंडर मिलेगा, यानी आप 15 दिन में एक ही सिलेंडर बुक कर पाएंगे, महीने के ज्यादा से ज्यादा 2 सिलेंडर। बात करेंगे अगले नियम की तो वो है SBI bank की तरफ से। आपको बता दें अभी हाल ही में RBI ने ब्याज दरों में कटौती की थी जिससे लोन सस्ता हो जाए। तो आपको बता दें इसी नक्शे कदम पर चलते हुए SBI ने अपने ब्याज दरों में कटौती कर दी है। आपको बता दें जो ब्याज दर पहले 7.80% थी अब वो घटकर 7.5% पर आ गई है। तो अभी अगर आप SBI से किसी भी तरह का लोन लेंगे तो वो आपको पहले के मुकाबले काफी ज्यादा सस्ता पड़ेगा। तो अधिक जानकारी के लिए आप SBI की वेबसाइट पर जा सकते हैं या उनके ब्रांच जा सकते हैं या आप कस्टमर केयर से भी बात कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा जो अगला एक नियम है वो है bank ग्राहकों के लिए, और ये नियम बेहद ही बेहद ही महत्वपूर्ण है, तो इसे आप ध्यान से सुन लीजिए। दोस्तों शायद आप इस बारे में जानते होंगे, अगर आप नहीं जानते तो हम आपको बता दें कि आज से यानी कि 1 अप्रैल 2020 से एक नया काम चालू होगा और वो काम चालू होगा 10 बैंकों को 4 bank बनाने का, यानी 10 बैंकों को आपस में मिलाकर 4 bank बना दिया जाएगा। जो भी छोटे छोटे bank है वो बंद हो जाएंगे और ये 4 bank फिर बड़े बड़े bank हो जाएंगे। आपको बता दें इन बैंकों में जिनका भी खाता है उनको आने वाले दिनों में कुछ परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इनके खाते में, ATM card में, चेकबुक में, FD की ब्याज में, bank की ब्रांच में बदलाव हो सकते हैं। आपको बता दें कॉर्पोरेशन bank और आंध्रा bank अब यूनियन bank ऑफ India के नाम से जाने जाएंगे, क्योंकि कॉर्पोरेशन bank को और आंध्रा bank को यूनाइटेड bank ऑफ India में मर्ज कर दिया जाएगा। तो ये 3 bank एक bank बन जाएगा। इसके अलावा जो इलाहाबाद bank है उसे इंडियन bank में मर्ज कर दिया जाएगा और इलाहाबाद bank इंडियन bank के नाम से अब जाना जाएगा। इसके अलावा जो यूनाइटेड bank ऑफ India है और जो ओरिएंटल bank ऑफ India है उसे पंजाब नेशनल bank में मर्ज कर दिया जाएगा और ये भी 3 bank मिलकर एक bank बन जाएंगे और पंजाब नेशनल bank के नाम से ये bank जाना जाएगा। इसके अलावा जो सिंडिकेट bank है वो केनरा bank में मर्ज होगा और सिंडिकेट bank भी अब केनरा bank के नाम से ही जाना जाएगा। तो जो bank दूसरे bank में मर्ज हो रहे हैं उन bank के ग्राहकों को तो कोई दिक्कत नहीं होगी, जैसे यूनियन bank ऑफ India के ग्राहक हैं या इंडियन bank के ग्राहक हैं या पंजाब नेशनल bank के ग्राहक हैं या केनरा bank के ग्राहक हैं। लेकिन जो bank इनमें मिल रहे हैं, ताजा रिपोर्ट के मुताबिक इनके लोन की EMI में, खाता नंबर में, डेबिट कार्ड में, क्रेडिट कार्ड में, चेकबुक में, FD की ब्याज दरों में, bank ब्रांच में, IFSC code में बदलाव हो सकते हैं। तो बैंकों को लेकर ये एक बहुत बड़ी रिपोर्ट थी जो कि अप्रैल के महीने से लागू होने वाली है। दोस्तों अगली खबर बताने से पहले आपको हम चीनी बीमारी के बारे में एक खबर बताना चाहेंगे। जैसा कि आप जानते हैं चीनी बीमारी पूरी दुनिया के अंदर अपना प्रकोप बरसा रही है और अब भारत भी इसकी चपेट में है। दोस्तों भारत को चीनी बीमारी से उबारने के लिए और बचाने के लिए हमें ही कोशिश करनी होगी। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर चीनी बीमारी की एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है और ये सूचना है सीधे सरकार की तरफ से। आपको बता दें सरकार ने चीनी बीमारी के कारण कुछ हेल्पलाइन नंबर लॉन्च किए हैं, कुछ ईमेल आईडी लॉन्च की है जो कि देश के सभी नागरिकों के पास होना चाहिए ताकि लोगों को आपातकाल स्थिति में इसका यूज कर सकें और चीनी बीमारी पर काबू पा सकें। तो हमारी आपसे तहे दिल से रिक्वेस्ट है कि आप इन नंबरों को, इन ईमेल को और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें ताकि ये बातें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके, क्योंकि सिर्फ हमारे और आपके घर में रहने से या सही रहने से ये चीनी बीमारी जाने वाली नहीं है। देश के सभी लोगों को जागरूक होना पड़ेगा। तो इस खबर को, इस वीडियो को, इन नंबरों को ज्यादा से ज्यादा आप फेसबुक, व्हाट्सएप, आप जो भी चीज चलाते हैं वहां पर शेयर जरूर करें। दोस्तों अगला नियम भी ब्याज दरों को लेकर है। आपको बता दें जो bank ऑफ India है उसने भी SBI के बाद अपने लोन की ब्याज दरों में कटौती कर दी है। तो अभी अगर आप bank ऑफ India से भी जाकर लोन लेंगे तो आपको पहले के मुकाबले सस्ता पड़ेगा। bank ऑफ India ने लगभग 0.75% की कटौती की है ब्याज दरों में। बात करेंगे अगले नियम की तो आपको बता दें अप्रैल के महीने से पूरे भारत के अंदर आपको BS6 petrol diesel मिलेगा, जो कि पहले के मुकाबले जो पेट्रोल डीजल आते थे उससे अच्छी क्वालिटी के होंगे और इससे प्रदूषण कम होगा। आपको बता दें इसे BS6 मानक का पेट्रोल डीजल कहा जाता है, यानी ये पहले के जो पेट्रोल डीजल आते थे वो BS4 मानक के होते थे, लेकिन ये जो नया वाला पेट्रोल डीजल अब आपको मिलेगा ये BS6 के मानक तौर पर बना हुआ है और ये पहले वाले पेट्रोल डीजल के मुकाबले बहुत कम पोल्यूशन फैलाएगा। ये एक ताजा रिपोर्ट है अमर उजाला की, उसी में इस बात को बताया गया है। दोस्तों बात करेंगे अगले नियम की, तो आपको बता दें जो इनकम टैक्स के नियम है उनमें भी बड़ा बदलाव हुआ है। आपको बता दें जो भी लोग टैक्स भरते हैं ये उनके लिए है। पहले के मुकाबले कई लोगों को अब कम टैक्स भरना पड़ेगा, क्योंकि जिन भी लोगों की कमाई 2.5 लाख से 5 लाख के बीच में है साल के अंदर, तो उनको अब मात्र 5% ही टैक्स देना पड़ेगा। और जिनकी कमाई 5 से 7.5 लाख के बीच में है तो उन्हें 10% देना होगा और जिनकी कमाई 7.5 लाख से लेकर 10 लाख के बीच में है तो उन्हें अब 15% टैक्स देना होगा। दोस्तों अगर ये नई कर व्यवस्था लागू हो जाएगी तो जो भी इनकम टैक्स भरते हैं उनको काफी ज्यादा सहूलियत मिलेगी और पहले के मुकाबले कम टैक्स भरना होगा। अगला नियम है विदेश यात्रा को लेकर। आपको बता दें 1 अप्रैल 2020 से विदेश यात्रा का पैकेज लेने पर आपको 5% ज्यादा टैक्स देना होगा और इसी के कारण आपकी जो टिकट की प्राइस है वो बढ़ जाएगी और आप अगर विदेश यात्रा करेंगे एयरलाइन द्वारा तो आपको महंगा टिकट मिलेगा पहले के मुकाबले। इसके अलावा अगला बदलाव है दवा की कैटेगरी को लेकर। आपको बता दें अब दवा की कैटेगरी में सभी तरह के मेडिकल डिवाइस आएंगे। आपको बता दें जो भी दवाइयां बनती हैं तो उन पर सरकार का सख्त नियम है कि उन्हें सही से बनाया जाए, उनकी एक्सपायरी डेट हो और भी बहुत कुछ देखना पड़ता है। लेकिन आपको बता दें अभी बहुत तरह की मेडिकल डिवाइस है जो कि लोगों के इलाज में यूज की जाती है, चाहे वो किसी भी तरह की डिवाइस हो, अब वो सभी डिवाइस दवा की कैटेगरी में आ जाएंगे। यानी अब उन डिवाइस की भी बिल्कुल सही से देखरेख होगी, उन पर भी वो सारे नियम लागू होंगे जो दवाइयों पर लागू होते हैं, हालांकि वो मशीन है फिर भी। दोस्तों अगले नियम के बारे में बताने से पहले आपके लिए एक बड़ा सर्वे और एक बड़ा सवाल, अगर आप इसमें हिस्सा लेंगे और इसका जवाब देंगे तो इससे बहुत कुछ पता चल सकता है पूरे देश के लिए। दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि आज घरेलू गैस सिलेंडर बहुत सस्ता हो सकता है, तो जो हमारा आज का सर्वे है, जो आज का बड़ा सवाल है, वो इसी से जुड़ा हुआ है। आप हमें इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि pm modi की सरकार आने के बाद, यानी कि भाजपा की सरकार आने के बाद घरेलू गैस सिलेंडर सस्ता हुआ है या महंगा हुआ है। तो फटाफट से अपना जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख डालिए। इसके अलावा अगला नियम है पेंशन को लेकर, तो कर्मचारी पेंशन scheme EPS के नए नियम लागू होंगे। रिटायरमेंट के 15 साल के बाद फुल पेंशन की व्यवस्था की जाएगी। यानी अगर कोई रिटायर हुआ है और उसको रिटायर हुए 15 साल हो गए हैं तो 15 साल के बाद उसको ज्यादा पेंशन मिलने लगेगी उसके मुकाबले जो अभी हाल ही में रिटायर हुए हैं। तो ये कुछ नए नियम है जो कि 1 अप्रैल 2020 से या अप्रैल के महीने से लागू हो सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। बाकी आप रोजाना की ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो बेल का आइकन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.